जूलियस सीजर में एक ब्रूटस था, Congress में कदम कदम पे ब्रूटस है और इनके षड्यंत्रों की शिकार priyanka gandhi हुई है। 4 जून के बाद Congress दो भागों में बंट जाएगी। Congress के कार्यकर्ताओं के दिलों में एक ज्वालामुखी दधक रहा है जो फटेगा।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं प्रमोद कृष्णम जी, आचार्य हैं, धर्मगुरु हैं, Congress पार्टी से जुड़े रहे, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि priyanka gandhi के राजनीतिक सलाहकार भी रहे हैं, आध्यात्मिक गुरु भी रहे हैं, हमेशा उनको मार्गदर्शन देते रहे हैं। लेकिन इस बार priyanka gandhi अब रायबरेली से नहीं लड़ रही हैं, Rahul Gandhi चुनाव लड़ रहे हैं। सबसे पहले क्या प्रतिक्रिया आपकी?
नहीं, priyanka gandhi चुनाव लड़ेंगी ये चर्चा चल रही थी, लेकिन मैंने तो एक महीना पहले ही एक इंटरव्यू में कहा था कि उनको चुनाव नहीं लड़ाया जाएगा, क्योंकि Rahul Gandhi जी का कैंप नहीं चाहता था कि priyanka gandhi चुनाव लड़ें। उनके साथ पार्टी में एक बहुत गहरी साजिश हुई और priyanka gandhi एक गहरी साजिश का शिकार हुई हैं। और अफसोस की बात यह है कि Congress का हर कार्यकर्ता ये चाहता था कि priyanka gandhi को Congress की कमान सौंप दी जाए, लेकिन वो नहीं हो पाया। उनको राज्यसभा जाने की बात चली, वो भी नहीं हो पाई। फिर ये आया कि लोकसभा लड़ेंगी, सोनिया जी की विरासत को संभालेंगी, पर मुझे मालूम था कि उनको चुनाव लड़ने से रोका जाएगा और जो मेरी आशंका थी वो सच साबित हुई। मुझे ऐसा लगता है कि 4 जून के बाद Congress दो भागों में बंट जाएगी। Congress के कार्यकर्ताओं के दिलों में एक ज्वालामुखी दधक रहा है जो फटेगा। एक Congress होगी Congress Rahul और दूसरी Congress होगी Congress प्रियंका।
हम कुछ दिन पहले अभी गए हुए थे, लगभग 3 से 4 दिन पहले, नाम नहीं आया था उस वक्त तक। वहाँ पर जब हमने आम लोगों से बात की रायबरेली में, तो 90% लोग ये चाहते थे कि priyanka gandhi यदि वहाँ से लड़ेंगी तो निश्चित तौर पर वो जीतेंगी, और Rahul Gandhi पर ज़्यादातर लोग खामोश थे। आपको क्या लगता है, यदि प्रियंका को यदि रायबरेली से लड़ाते तो निश्चित तौर पर वो सीट जीती जा सकती थी और अमेठी से Rahul Gandhi को लड़ना चाहिए था?
देखिए, सवाल सीट के जीतने हारने का नहीं है, सवाल कमिटमेंट्स का है, सवाल क्रेडिबिलिटी का है। हार जीत के डर से सीट छोड़ना ये योद्धा की पहचान नहीं है। संजय गांधी भी चुनाव हारे थे, उन्होंने सीट नहीं छोड़ी। इंदिरा गांधी जी चुनाव हारी थी, उन्होंने सीट नहीं छोड़ी।
तो इसलिए Rahul Gandhi का हार के डर से अमेठी छोड़ देना, ये अमेठी की जनता का भी अपमान है और ये Congress के लाखों कार्यकर्ताओं का जो मनोबल है वो इस फैसले से टूट गया है। क्योंकि देश में एक ऐसा परसेप्शन बन रहा था कि Rahul Gandhi डरते नहीं हैं, और वो खुद भी कहते थे डरो मत, डरो मत, डरो मत। Congress की वर्किंग कमेटी में भाषण देते थे तो कहते थे डरो मत, अपने पार्टी के नेताओं को कहते थे, कार्यकर्ताओं को कहते थे, यहाँ तक कि पब्लिक मीटिंग में मीडिया को कहते थे तुम डरो मत। जो आदमी रोज कहता था डरो मत, डरो मत, वो खुद डर गया। तो इससे Congress का जो कार्यकर्ता है वो टूट गया है। मुझे लगता है कि Rahul Gandhi का अमेठी छोड़ने का फैसला ये Congress के लिए बहुत आत्मघाती होगा। This is most unfortunate for Congress party.
आपने साजिश की बात कही, priyanka gandhi के खिलाफ बात की, उनके खिलाफ साजिश रची जा रही है। क्या कारण हो सकता है कि प्रियंका के खिलाफ Rahul Gandhi या उनके कैंप के जो नेता हैं वो साजिश रचेंगे? कारण क्या हो सकता है?
शेक्सपियर का एक नाटक है जूलियस सीजर, उसमें सीजर को जब पीछे से खंजर लगा, चाकू भोंका गया, तो उसने पीछे मुड़ के देखा तो उसे ब्रूटस नजर आया। वो ब्रूटस जो उसके सबसे ज्यादा नजदीक था। जूलियस सीजर में एक ब्रूटस था, Congress में कदम कदम पे ब्रूटस है और इनके षड्यंत्रों की शिकार priyanka gandhi हुई है।
प्रियंका निश्चित तौर पर ये इंटरव्यू देख रही हैं, कुछ सलाह देना चाहेंगे? क्योंकि आप हमेशा से उनका मार्गदर्शन करते रहे, तो कोई मार्गदर्शन करना चाहेंगे इन परिस्थितियों में?
छोड़ आए हम अब वो गलियां। मैं शुभकामनाएं देता हूं, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता।
एक अंतिम सवाल जानना चाहते हैं, Rahul Gandhi का द्वारका को लेकर बयान आया, प्रधानमंत्री को लेकर हमेशा बयान देते रहते हैं, पाकिस्तान से के जो नेता हैं वो Rahul Gandhi की तारीफ करते हैं, इस पूरे घटनाक्रम को किस तरीके से देखते हैं?
Rahul जी को न द्वारका का पता है न द्वारकाधीश का। वो धर्म के बारे में कुछ नहीं जानते हैं, न धार्मिक स्थलों के बारे में जानते हैं। भारतीय संस्कृति, भारतीय सभ्यता, भारत का अस्तित्व और भारत की अस्मिता के विषय में उन्हें बहुत कम ज्ञान है। पहले उन्हें धर्म के विषय में जानना चाहिए, फिर धार्मिक विषयों पर टिप्पणी करना चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बातचीत करने के लिए। वीडियो हरीश भट्ट के साथ हिमांशु तिवारी, Times Now Navbharat, दिल्ली।